नमस्कार, ओम शांति। My India Healthy India में आपका स्वागत है। मित्रों, हम बात कर रहे थे डॉक्टर सुगंधा से, जिन्होंने हमें अभी तक की जितनी भी एक महिला बीमारी होती है, मैंने आपको पहले भी कहा, मैं बार बार आपसे ये कह रही हूँ, लेकिन फिर भी उसको एक बीमारी का नाम दिया जाता है जिसे हम पीकोस कहते हैं, PCOS। ये आप भी अच्छी तरह से जानते हैं। और जो गांव हैं हमारे, उसको एक कहा जाता है महिला में बीमारी यानी कि महामारी। इसके बारे में कुछ एक दो एपिसोड में हमने जानने की कोशिश की। आज फिर हम उसी बारे में एक और चर्चा करेंगे कि ये हमारे लिए क्या-क्या चीज उपयोग में आती है और क्या-क्या चीजों से हमें इसको अपने जीवन में लेके आना है। डॉक्टर से बेहतर ये हमें और कोई बता भी नहीं सकता, क्योंकि अगर हम अपनी बीमारी का इलाज खुद करने लगे, हो सकता है फिफ्टी परसेंट ठीक भी हो, लेकिन फिफ्टी परसेंट नहीं भी हो सकता है। तो हमें हंड्रेड परसेंट अपने जीवन में सुधार लाना है और अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। खासकर ये महिलाओं के लिए और एक जो लड़की हैं, हम जैसी, मैं मुझ जैसी बहनें हैं, उनके लिए ये एक बात है। आइए स्वागत करते हैं My India Healthy India में डॉक्टर सुगंधा जी का। आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you बहन।
जी।
अभी जो आपने बताया वो बिल्कुल सही है कि पीसीओएस जो है आजकल जो है ये महामारी का रूप ले चुका है और हमें इसको जहाँ जहाँ तक हो सके हर एक को बताना एक अनिवार्य हो चुका है, ये आवश्यक है कि जैसे जैसे पीसीओएस बढ़ता जा रहा है, हम डॉक्टर्स भी अब देख देख के केसेस परेशान हो रहे हैं कि <clears throat> इतने केसेस हो गए हैं कि आगे आगे हर लेडी को जो शादी अभी नहीं हुई है, या जिसकी शादी हो गई है उसके बाद पीसीओएस हो रहा है। एक्चुअली ये सब चीज़ें ओबेसिटी और नॉन ओबेसिटी दोनों के ऊपर डिवाइड हो रहा है, दोनों चीज़ें इसमें इम्पॉर्टेंट हैं। देखा गया है कि अधिकतर जो लेडीज़ हैं वो ओबीज होने के कारण, सिटिंग ज़्यादा इंडिया में जब से कोविड हुआ उसके कारण जो है ज़्यादा पीसीओएस बढ़ता गया है।
हम्म। अच्छा।
और, और नॉन ओबीज भी हैं कुछ, जो पतली भी हैं, थोड़ा उनका एक्टिविटी भी ज़्यादा है, पर उनके अंदर भी पीसीओएस पाया गया है, उनके अंदर भी पीरियड्स नहीं होने की जो है प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही हैं और ये एक अशांति का कारण बनता जा रहा है। टाइम के साथ साथ शादी के बाद जब उनको बच्चा नहीं हो रहा है तो इनफर्टिलिटी केसेस भी इसी के कारण बढ़ते जा रहे हैं।
अच्छा।
टेस्टोस्टेरोन जो है हाई होता है, एफ एस एच, एल एच, कुछ ऐसे टेस्ट हैं मैं आज बताऊंगी जो कि उनको हॉस्पिटल में जाते ही दिए जाते हैं कि ये वाले टेस्ट करवाइए तो पता चले आपका किस लेवल पे पीसीओएस है और उसके बाद ट्रीटमेंट उसके अकॉर्डिंगली दी जाती है।
हम्म। लेकिन इससे पहले एक प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि अभी आपने एक शब्द उपयोग किया पतली लड़की, इसके लिए पतली और मोटी का मतलब जैसे होता है कि आप मोटे हो तो आपको ये होना अनिवार्य ही है कि आपको नहीं होगा, या आप पतले हो बहुत ही वीक हो आप ये कार्य नहीं कर सकते तो आपको ये होना बहुत जरूरी है।
हम्म। जी जी जी। नहीं नहीं।
मतलब इसके लिए हेल्थ में क्या एक बड़ी चीज है?
मतलब हम लोग सोचते हैं ना सिर्फ मोटापा ही है बीमारी का कॉज, ऐसा नहीं है। जो पतली औरतें हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम पाई जाती है और पतली मतलब इन द सेंस जो एक्टिव नहीं भी हैं बट उनका वेट नहीं बढ़ रहा और उनके अंदर स्ट्रेस लेवल ज़्यादा हो रहा है,
जी। अच्छा।
तो इन चीज़ों से भी इफेक्ट होता है, उनकी फीमेल ऑर्गन्स पे इफेक्ट होता है और उनमें अलग ट्रीटमेंट होती है। और जहाँ थोड़ा सा वेट वजन बीएमआई जैसे हम कहते हैं ना, जो जो टेस्ट हम करते हैं उसमें बीएमआई मेन होता है और इंसुलिन रेसिस्टेंस होती है। देखा गया है कि इनमें विद टाइम इंसुलिन का जो इफेक्ट होता है बॉडी में कम होता जाता है। जब जब वो खाती हैं तो इंसुलिन सिक्रीट होता है और जब ज़्यादा खाने लगते हैं तो इंसुलिन का मात्रा जो है वो थक जाता है, अंदर से इंसुलिन भी अब कितना रिलीज होगा उसका इफेक्ट सेल्स पे कम होने लग जाता है और विद टाइम सेल्स इंसुलिन को रिस्पॉन्स देना बंद कर देते हैं।
जी। हम्म हम्म।
जो अंदर इंसुलिन बनता है उसके कारण जो ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाती है।
अच्छा।
इंसुलिन ही पीछे से कम होएगी तो बॉडी सेल्स में जो है ग्लूकोज जो जहाँ से एनर्जी मिलती है वो भी अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो पाएगी, वो यूज़ नहीं कर पाएगी बॉडी।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
उसके कारण कमजोरी आनी शुरू हो जाती है बॉडी सेल्स में, इंसुलिन रेसिस्टेंस होती है, बीएमआई जो है वो बढ़ता ही जाता है, और क्योंकि जब अंदर वीकनेस होएगी तो लगता है शायद भूख लगी है। तो इन कंडीशंस में भी जो है खाने का ज़्यादा टाइम ऐसा लगता है कि भूख लग रही है तो फिर और खाते हैं और खाते हैं, तो उससे जो है हार्म होता है बॉडी को भी।
लेकिन एक बात इसमें ये भी है कि कोई डॉक्टर कहता है चार टाइम खाओ, कोई कहता है दो दो टाइम खाओ, या तो कोई कहता है कि आप एक्सरसाइज करो तो सुबह का मिस कर दो, दोपहर का छोड़ो, रात का मिस कर दो।
हम्म।
मतलब इसमें तीनों टाइम भोजन अनिवार्य है या फिर आ, कैसे करके?
जी। बिल्कुल। ये आपने बहुत अच्छी बात पकड़ी है, क्योंकि सारी जब हम रूट कॉज को पकड़ लेते हैं फिर उसके अकॉर्डिंगली हम आगे का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जैसे एक दवाई है, जब हम खाते हैं तो अक्सर देखा गया है कि जो शुगर की मेडिसिन होती है, जैसे मेटफॉर्मिन 500 mg है, वो पीसीओएस में भी दी जाती है।
हाँ, मैं आपसे ये क्वेश्चन भी अगला करने वाली थी कि कभी-कभी डॉक्टर लिख देते हैं कि आपको डायबिटीज की भी दवाई खानी है, लेकिन जब हम मेडिकल स्टोर में जाते हैं कि हमको ये दवाई चाहिए, मतलब लिखा होता है तो वो देते हैं।
हम्म। हम्म।
हमें एक यूथ को ये लगता है कि डायबिटीज की जब मुझे है नहीं तो मैं डायबिटीज की दवाई क्यों खाऊं, तो इसका क्या अर्थ आता है इसमें?
जी, कई बार हमने भी जो ओबीज होती हैं, जो पीसीओएस के साथ पेशेंट्स आप देखते हैं, हम खुद ही कई बार हम सोचते हैं कि हम मोटे नहीं हैं, बट होता क्या है कि अंदर के बॉडी में फैट की मात्रा ज़्यादा होती है और मसल्स की मात्रा कम होती है, तो उसे बोलते हैं बॉडी फैट कॉम्पोजिशन। तो वो भी जब हम टेस्ट करते हैं तो उसमें पता चलता है कि जो अंदर फैट है वही हार्मोन्स ज़्यादा जो है सिक्रीट कर रहे हैं और उससे इम्बैलेंस हो जाता है एफएसएच हार्मोन और एलएच हार्मोन जो फीमेल्स को रेगुलेट करता है उनकी बॉडी। तो फिर एफएसएच एलएच की बिल्कुल जो रेशियो वन इस टू वन होनी चाहिए, वो एफएसएच और एलएच का रेशियो थ्री इस टू वन पाया जाता है, एलएच एकदम बढ़ जाता है।
ये एल एच और ये जो आप थोड़ा कोड जो आप यूज कर रहे हैं, थोड़ा सा अगर इसमें डिटेल में बताएं तो।
जी जी, जरूर जरूर। तो सबसे पहले हम पहले फिर से वही शुरू करते हैं कि डाइट, डाइट हमारी जो हम खाते हैं उसके रिस्पॉन्स पे अंदर हार्मोन्स बनते हैं।
जी।
जो हम दवाई भी देते हैं डॉक्टर लोग, तो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये दवाई के साथ खाना इतना खाएं, तीन टाइम खाना खाते हैं तो उसका इफेक्ट अच्छा रहता है दवाई का। अगर हम सुबह का, जैसे कई बार मेरे पास यंग गर्ल्स आती हैं, वो कहती हैं किसी वजह से हम सुबह का ब्रेकफास्ट नाश्ता स्किप कर देते हैं, तो skipping meals is not at all allowed, बिल्कुल नहीं, कोई भी खाना जो है मिस करना है। खाना रेगुलर खाना है, क्योंकि एक पाचन शक्ति भी एक्टिव रहती है उससे। और जब हम आठ दस घंटे के बाद अगर खाएं तो वो भी देखा गया है कि उसमें भी कई बार जो अंदर भूख है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं फिर गैप के बाद, और उससे भी जो है नेगेटिव इफेक्ट होता है।
हम्म।
तो इसलिए मैं मोस्टली हम लोग कहते हैं कि तीनों टाइम खाना खाओ, एक भी टाइम मिस किया तो आप एक तरह का इनवाइट कर रहे हो बीमारी को।
जी।
दूसरा दवाई, दवाई जो हम खा रहे हैं वो कौन सी दवाई है, कैसे खानी है और किस मात्रा किस तरह खानी है। दो महीने तीन महीने खा के उसको बंद करना है तो या फिर कंटिन्यू रखनी है, तो इसके लिए रेगुलर मॉनिटरिंग करनी चाहिए। अब दवाई का वो बताएंगे अकॉर्डिंग टू द टेस्ट. जब आप हॉस्पिटल जाते हो आपको डॉक्टर लिख देता है कि आपको ये ये दवाई जो है बंद करनी है और ये वाली दवाइयाँ शुरू करनी है, उसका बेसिस क्या है, तो आपको भी जब जानकारी होगी तो आप जरूर खाओगे। जैसे आपने कहा मेटफॉर्मिन है, एक सबसे सिंपलेस्ट मेडिसिन है 500 mg की, जो हम एक टाइम या दो time according to the sugar levels देते हैं।
जी।
जैसे कि मैंने आपको कहा पीसीओएस में अधिकतर मात्रा में इंसुलिन रेसिस्टेंस पाई जाती है, और उसमें टेस्ट होते हैं, फास्टिंग शुगर्स करवाते हैं और फास्टिंग इंसुलिन कराते हैं, जिससे मालूम चलता है इन दोनों की रेशो से कि उसका इंसुलिन रेसिस्टेंस कितना डेवलप हुआ है। अगर हमारे अंदर फास्टिंग इंसुलिन और फास्टिंग शुगर लेवल दोनों हाई हैं तो इसका मतलब हमारे अंदर इंसुलिन रेसिस्टेंस बढ़ गई है। इंसुलिन रेसिस्टेंस होने के कारण हमारे बॉडी के जो सेल्स हैं वो ग्लूकोज अच्छे से यूज़ नहीं कर पाती, इसका ये इफेक्ट है। और इसलिए हमें उन लोगों में मेटफॉर्मिन का टैबलेट जो सुबह ब्रेकफास्ट ज़रूर खाना है, ब्रेकफास्ट के साथ नाश्ते के साथ जो है मेटफॉर्मिन उन केसेस में दी जाती है ताकि वो फर्दर वेट को न्यूट्रलाइज कर सके और आगे जो है जो हाई बहुत ज़्यादा वेट गेन नहीं होए, जिसके कारण और जो कॉम्प्लिकेशंस हैं पीसीओएस की वो ना हो। जैसे जैसे फ्रूट्स खाते हैं, जैसे हम इसमें ये भी ज़रूर आ जाता है दीदी कि हमें फ्रूट्स ज़्यादा खाने पर चाहिए, रॉ कच्चा जो भी वेजिटेबल है, सैलेड है, वो भी ऐड करना चाहिए।
अच्छा।
और इससे क्या है, क्योंकि जो दवाइयाँ हम पीसीओडी में देते हैं, जैसे पीसीओडी सैशेज हैं, कुछ कहते हैं इससे खाने से आपका पीसीओडी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, उसमें मल्टीविटामिन और मिनरल्स ही हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स ही हैं। एंटीऑक्सीडेंट सबसे ज़्यादा कौन सी नेचुरल चीज़ में मिलता है? फ्रूट्स में। तो अगर हम फ्रूट्स नहीं खाते, हम कहते हैं हमें फ्रूट्स बिल्कुल नहीं अच्छे लगते, हम नहीं खा सकते, ऐसे बहुत केसेस हैं, तो वो कहते हैं अगर फ्रूट्स खाने से एंटीऑक्सीडेंट्स मिल रहे हैं तो आपको बेटर है कि दवाई छोड़कर, आ, हम लोग ये चीज़ें नहीं शेयर कर सकते पेशेंट से उस टाइम, बोलते तो हैं फ्रूट्स खाइए, घर जाके क्या होता है क्या नहीं होता है वो उनको मालूम हुआ है।
जी।
हम लोगों को आ, ये चीज़ें पक्का करना चाहिए कि डेली एक फ्रूट ज़रूर खाइए, चाहे वो एप्पल हो, वाटरमेलन हो, पॉमग्रेनेट हो या एक बनाना ही खाएं, और साथ में नट्स, सीड्स जिसमें मिनरल्स हैं, आवश्यक नेसेसरी जो बॉडी के न्यूट्रिएंट्स हैं जिसको बैलेंस डाइट कहते हैं, तो इसमें ज़रूर ऐड करें।
हम्म।
चना है, ये सारी चीज़ें आपकी बॉडी में इंसुलिन का सही टाइमिंग के हिसाब से इंसुलिन सिक्रीट करते रहेंगे विद फूड। जब हम खाना नहीं खाते तो इंसुलिन भी नहीं निकलता, तो इसलिए इसलिए हम कहते हैं स्किप नहीं करो मील्स। बट जब हम रेगुलर खाना टाइम टू टाइम थोड़ा मात्रा में खाते हैं तो इंसुलिन उतना ही निकलता है जितना आप खाना खाते हैं, और वो ज़रूरी है। और इंसुलिन जितना जितना निकलता है ग्लूकोज वैसे बॉडी एब्जॉर्ब करती है, और उसके साथ साथ हमारे मेटाबॉलिज्म, लेजीनेस ये सब खत्म रहता है, नहीं आता है, और फिर हम वेट भी जो है जल्दी गेन नहीं करते हैं।
हम्म।
तो फ्रूट्स ज़रूरी है। इस आ, हमारी जनरेशन को मैं बताना चाहूँगी कि अगर आप फ्रूट्स डेली खाते हो, नट्स खाते हो, सीड्स ऐड करते हो, स्प्राउट्स खाते हो, तो आपको हो ही नहीं सकता कि पीसीओडी ठीक ना हो।
ओके, लेकिन आप एक बार कभी कह रहे थे टेस्ट के बारे में कि हमें अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा कि, कि हमें क्या-क्या टेस्ट करवाने चाहिए इसके लिए और क्या नहीं करवाने चाहिए। कभी-कभी होता है डॉक्टर लिख के बहुत सारे टेस्ट दे देते हैं, फिर हम लोग सोचते हैं कि ये सब चीजें तो हमारे अंदर है ही नहीं, तो ये सब चीजें टेस्ट करवाने की क्या जरूरत है, क्योंकि हमको एक बीमारी नहीं है, तो वो सोच के हम टेस्ट नहीं, तो आप कृपया करके ये बताएं कि हमें क्या-क्या इन सब चीजों में टेस्ट करवाने चाहिए।
जी, जैसे कि आपने कहा कि कुछ अनिवार्य होते हैं, कुछ ज़रूरी होते हैं टेस्ट।
जी।
तो जैसे आप बताते हैं अपनी प्रॉब्लम्स, हर एक पेशेंट जैसे हम आ, मैं अपने आप को देखती हूँ कि मेरे पास एक सपोज एक केस 28 साल की लड़की आती है और वो मुझे आके बोलती है कि उसका जो खाने पीने का ढंग है वो सा, सारा ऊपर नीचे है, वो टाइम पे नहीं खा सकती किसी ना किसी वजह से, या उसका बिजी शेड्यूल है, या उसको कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो उसको एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं किसी ना किसी एक, उसके हिसाब से फिर हम उसको टेस्ट लिखते हैं। सपोज कोई बहुत इंसान है जो अपना वेट लूज नहीं कर पा रहा, उसको उसने सारी डाइट एक्सरसाइज सब कुछ कर लिया, उस केसेस में हम स्पेशली उन केसेस में हम फास्टिंग इंसुलिन और फास्टिंग ग्लूकोज ज़रूर चेक कराते हैं, क्योंकि उन केसेस में जो है कई बार देखा गया कि इंसुलिन रेसिस्टेंस होते हैं और लक्षण भी दिखाई देते हैं।
हम्म।
सपोज यहाँ आप देखते हैं तो जो टेस्ट मैं बता रही हूँ वो सिंपल टेस्ट हैं, जैसे कि fasting insulin, fasting sugars, AMH. AMH is anti Mullerian hormone. ये हमारे जो बच्चेदानी के अंदर अंडा बनने की शक्ति है वो उसके बारे बताता है। तो अगर वो कम है तो उसका डिफरेंट दवाई मेडिसिन होती हैं। और फिर एफएसएच और एलएच, ये तीन चार टेस्ट हैं जो अनिवार्य नहीं हैं और जो आवश्यक हैं, जो मतलब हमें लगता है कि ये ज़रूरत से ज़्यादा दिए जाते हैं, वो भी टेस्ट हैं। वो उन लोगों के लिए जो रेगुलर इन टच नहीं है अपने डॉक्टर के साथ। जैसे वो अट्ठाईस साल की जो लड़की थी वो मेरे पास फर्स्ट टाइम आई थी, तो मुझे नहीं मालूम उसका जनरली हीमोग्लोबिन कितना रहता है, मुझे नहीं मालूम, उसको भी नहीं मालूम कि उसको थायराइड है कि नहीं है।
जी।
तो उन लोगों के लिए जो जिनके बारे हमें नहीं मालूम उनका बॉडी कैसा है अंदर से, उनका थायराइड तो नहीं है, कोई और वजह है तो नहीं है, उनकी खाने की अगर कुछ लोग वेजिटेरियन ही खाते हैं तो हम उनको नहीं लिख, लिखते कुछ टेस्ट। कुछ नॉन वेजिटेरियन खाते हैं तो हमें मालूम है जो नॉन वेज खाने वाले लोग हैं उनमें टेंडेंसी होती है कोलेस्ट्रॉल हाई होने की, तो फिर हम उनको कोलेस्ट्रॉल के टेस्ट लिखते हैं, लिपिड प्रोफाइल टेस्ट लिखते हैं। और इस तरह पीसीओएस में भी मतलब कोलेस्ट्रॉल का भी इफेक्ट देखने में आया है कि वो बीपी हाई और कोलेस्ट्रॉल हाई ये सारे बाद में एड अप हो जाते हैं, तो अगर वो भी हैं तो जो भी हम दवाई देते हैं तो उसका इफेक्ट कम हो जाता है। तो इसलिए कुछ चीज़ें जो है ये वाले टेस्ट जो है F S H, L H, fasting insulin, fasting glucose, then A M H, और ये जो इम्पॉर्टेंट टेस्ट हैं ये यही मेन मेन है जो नाम जिनका बताया, और अल्ट्रासाउंड जिसके साथ कंफर्म कर सकते हैं कि और कोई मेडिसिन नहीं देनी इनको, सिर्फ ये वाली दवाइयाँ दे के ही ठीक कर लेना है।
हम्म हम्म।
और अगर अल्ट्रासाउंड में कंफर्म हो जाता है कि छोटे छोटे जो हैं सिस्ट बने हुए हैं, दस से ज़्यादा बने होते हैं, तो फिर तो उनको और भी ज़्यादा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन होती है पहले तीन महीने मैनेजमेंट।
जी जी।
अगर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के बाद भी उनका जो है पीसीओएस रिपीट कराया जाता है छः महीने में अल्ट्रासाउंड, अगर तब भी सिस्ट वैसी की वैसी ही रहती है तो फिर उनके छः महीने बाद और हार्मोन्स के टेस्ट करते हैं कि वो कंट्रोल में लाने के लिए कौन सी मेडिसिन दी जाए।
हम्म।
अगर हार्मोन्स, अगर मोटापा ज़्यादा है तो फिर हम उनको ये वाली शुगर की जो हम मेटफॉर्मिन बोल रहे हैं वो देने से उनकी इंसुलिन रेसिस्टेंस को कंट्रोल में करते हैं। और वो सुबह नाश्ते के साथ एक टाइम खाते हैं, उनसे उनके खाने पीने का भी जो है रेगुलर मात्रा में उनकी रेगुलर अपने आप हो जाता है। ग्लूकोज ज़्यादा अंदर बनने लग जाता है, उसकी यूटिलाइजेशन ज़्यादा मेटफॉर्मिन हेल्प करती है। एनर्जेटिक रहते हैं वो लोग, फिर एक्टिव रहते हैं, बैठने का उनको बार बार जो मन करता है या बहुत ज़्यादा जो वीकनेस शाम को महसूस होती है अक्सर उन लोगों को, वो कम हो जाती है। और तीसरी चीज़ है हार्मोन्स। हार्मोन्स जो जिनको लगता है कि शादी के बाद भी पीसीओएस आ रहा है और बच्चा नहीं हो रहा, secondary infertility is also one of the main complication जो पीसीओएस में हम पाते हैं। जो पेरेंट्स को लगता है कि हमारा एक बच्चा है दूसरा नहीं हो रहा पीसीओएस की वजह से, फिर उनको हम हार्मोन्स में डालते हैं एक दो महीने के लिए ताकि उनके अंदर के हार्मोन्स बिल्डअप हो जाएं और ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन से F S H L H control में सब कुछ होने से फिर उनके अंदर जो है प्रेगनेंसी के लिए तैयार करते हैं उन लोगों के ओसीपीस देते हैं।
लेकिन आपने ये सब जो चीजें हमें बताई, क्या ये दोनों तरह की महिलाओं के लिए है या एक, जैसे कि एक गर्ल्स होती है और एक होती है शादी के बाद, तो ये दोनों के लिए ही?
हम्म। नहीं, जो शादी से पहले वाली हैं उनको हम सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन ही मेनली बोलते हैं।
हम्म। अच्छा।
जैसे कि मैंने कहा आपको, और इंसुलिन रेसिस्टेंस को कंट्रोल में करने के लिए बोलते हैं।
अच्छा।
और एंटीऑक्सीडेंट्स देते हैं। इसकी ज़्यादा दवाइयाँ होती नहीं हैं और इसका क्योर सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से ही होता है। स्ट्रेस अगर ज़्यादा है तो वो कम करने से भी बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि स्ट्रेस ही मेन जो है हमारा जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वहाँ अफेक्ट हो रहा है, तो वहाँ से अगर पिट्यूटरी ग्लैंड कंट्रोल में आ गया तो उसके बाद बाकी हार्मोन्स भी कंट्रोल में आ जाते हैं। उनके लिए पिल्स नहीं है, पिल्स सिर्फ गर्भवती होने के लिए जो महिलाएं आती हैं हमारे पास पीसीओएस के साथ उनको दिया जाता है।
हम्म।
और नहीं तो सैशेज, मल्टीविटामिन्स ये सभी खाने को उनको बोलते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने शरीर को ताकत के लिए भी खाएं।
क्या इसके लिए वैसे कंपलसरी है एक दवाई या इसकी कोई दवाई नहीं है?
कुछ हैं जो एक साल दो साल तक खानी ज़रूरी हैं।
अच्छा।
जैसे कि हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि जो दवाएं खाएं वो दवाइयाँ दे रहे हैं वो ज़रूर खाएं, और उसका रेगुलर उसका इफेक्ट तीन महीने के बाद होता है। ये ऐसी दवाई नहीं है कि आज बुखार है तो एक दिन खाने के बाद ठीक हो जाए तो बंद कर दें। कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो तीन तीन महीने खानी होती हैं ताकि उसका इफेक्ट बॉडी में आए, फिर दो महीने का गैप देते हैं, फिर तीन महीने फिर से खाने के लिए बोलते हैं।
हम्म। ओके।
<laughs> ये तो बहुत अच्छी बात आपने आज हमें बताई कि ये एक बहुत अलग तरह की बात कहें, बीमारी कहें या महामारी कहें, मतलब मैं देखा जाए तो ये बीमारी नहीं हो सकती। क्या कहते हैं आप?
बिल्कुल ठीक कहते हो आप, ये बीमारी नहीं है, ये लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है।
कि जी, मतलब आ, जैसे बोलते हैं कि ये मेरे अंदर एक बीमारी है, जैसे एग्जांपल मैं नहीं बोल रही, ये मेरे अंदर बीमारी है, ये ठीक नहीं हो सकती, मैंने कितनी दवाइयाँ खा ली या कुछ भी कर ली, ये एक बीमारी नहीं है।
हम्म।
जैसे आपने कहा है कि एक होता है ऐसा, लेकिन उसको ठीक करने का आपने निवारण भी बताया, एक अच्छी तरह से उसके टेस्ट, उसकी दवाइयाँ, उसका डाइट चार्ट, उसका खाने का एक टाइमिंग, फिर आपने कुछ चीज़ें इसमें इंक्लूड की कि ये ये चीज़ें आपको खानी है और ये चीज़ें आपको नहीं खानी है। तो आज आपने पूरी डिटेल हमें बताई और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप जैसे डॉक्टर हमारे इस कार्यक्रम में आते रहें और हमारे इस बीम, इन बीमारियों को, कुछ लोग ऐसे होते हैं दवाइयाँ खा के ठीक होते हैं, कुछ लोग होते हैं बातें सुन के भी ठीक हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसने अपने माइंड में ये सोच लिया है कि मुझे ये ये सब चीजें करनी है। अगर करनी है मतलब ठान लिया कि मुझे करनी है, तो वो आधा इंसान तो वैसे ही ठीक हो जाता है।
जी जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप इस कार्यक्रम में आए। मित्रों, आज हमने पूरा एक डिटेल में जानने की कोशिश की कि ये एक बीमारी को या महामारी को कैसे दूर करें। जैसे डॉक्टर जी ने भी कहा कि एक बीमारी नहीं है, इसको हम कैसे दूर कर सकते हैं। कारण भी बताया, लक्षण भी बताए और इन दोनों को हटाने के लिए निवारण भी बताया। आप ये सब चीजें फॉलो करेंगे तो हमारे जीवन में परिवर्तन जरूर हो सकता है। साथ ही साथ आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, किस तरह के आपको टेस्ट करवाने हैं, कौन नहीं खाना है। सबसे बड़ी बात आज एक ये बताई कि डायबिटीज की जो दवाई लिखी जाती है, ये जरूरी नहीं है कि डायबिटीज है तभी खानी है। ये एक हमारे शरीर को चलाने के लिए भी एक ऐसी दवाई है जो हमारे चीज में कुछ चीजों को खत्म करती है। तो ऐसा ना सोचें कि डायबिटीज है तभी ये दवाई खाऊंगी, नहीं, हमें ये दवाई भी खा सकते हैं अगर कंपल्सरी डॉक्टर ने लिखा हुआ है तो। अगली कड़ी में नए डॉक्टर के साथ फिर से आपके समक्ष हाजिर होंगे My India Healthy India में। ओम शांति।